मोदी सरकार का इरादा, किसानों को मदद देने का वादा। नमस्कार दोस्तों, भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत की अर्थव्यवस्था कृषि पर आधारित है, लेकिन पिछले कुछ समय से देश के किसान आर्थिक समस्याओं से जूझ रहे हैं। जब देश की अर्थव्यवस्था का आधार ही कमजोर होगा तो देश कैसे प्रगति कर सकता है। सरकार ने इस बात को अच्छी तरह से समझा और देश के किसानों के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना 2019 का गठन किया है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी देंगे। हम आपको बताएंगे कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना क्या है, इस योजना के तहत किसानों को क्या लाभ मिलेगा, इस योजना के क्या नियम हैं, इस योजना के ऑन, के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें। इन सभी सवालों का जवाब हम आपको इस वीडियो में देंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल सुविचार कोश को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको हमारे चैनल से जुड़ी हुई सभी जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना क्या है। केंद्र में स्थित वर्तमान मोदी सरकार ने अपने आखिरी बजट में देश के किसानों के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की घोषणा की है। यह योजना 1 दिसंबर 2018 से पूरे देश में लागू की गई है। प्रधानमंत्री किसान योजना का संचालन करने का मुख्य उद्देश्य देश के छोटे और लघु और सीमांत किसानों को आर्थिक सहायता प्रदान करना है। इस योजना के अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा देश के सभी छोटे किसानों को प्रति वर्ष छह हजार रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। आर्थिक सहायता के रूप में दी जाने वाली छह हजार रुपए की धनराशि को सीधे किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफर किया जाएगा। यह छह हजार रुपए की धनराशि किसानों को तीन किस्तों में प्रदान की जाएगी। प्रत्येक तीन महीने में दो हजार रुपए की किश्त किसानों के खाते में भेजी जाएगी। प्रधानमंत्री किसान योजना का संचालन करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का बजट तैयार किया गया है। अब जानते हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना 2019 के लाभ क्या-क्या है। पीएम योजना के तहत सभी राज्य के किसानों को लाभ पहुंचाया जाएगा। किसानों को आर्थिक सहायता मिलने से उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। इस योजना के तहत किसानों को छह हजार रुपए की धनराशि प्रति वर्ष प्रदान की जाएगी। प्रधानमंत्री किसान योजना 2019 के तहत देश के 12 करोड़ से अधिक किसानों को लाभ मिलेगा।
दोस्तों, प्रधानमंत्री kisan सम्मान निधि योजना का लाभ प्रदान करने के लिए कुछ नियम और शर्तें भी निर्धारित की गई है। तो आइए जानते हैं उन शर्तों को। पीएम किसान योजना का लाभ केवल ऐसे किसानों को प्रदान किया जाएगा जिनके नाम कृषि भूमि होगी। इस योजना का लाभ उन सभी छोटे छोटे और सीमांत किसानों को प्रदान किया जाएगा जिनका नाम प्रधानमंत्री किसान योजना लिस्ट में शामिल होगा। किसानों को छह हज़ार रुपए की धनराशि तीन किस्तों में प्रदान की जाएगी। पीएम किसान योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए किसानों के पास अधिकतम दो हेक्टेयर लगभग पाँच एकड़ से कम कृषि भूमि होनी चाहिए। दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना 2019 का लाभ प्राप्त करने के लिए किसानों को निम्नलिखित दस्तावेजों की आवश्यकता भी होगी। कृषि भूमि का खसरा, खतौनी की नकल, मोबाइल नंबर पास, आधार कार्ड बैंक, हेबुक की फोटोकॉपी। अब हम आपको बताएँगे कि प्रधानमंत्री kisan सम्मान निधि योजना 2019 के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें। दोस्तों, अभी तक सरकार द्वारा पीएम किसान योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की कोई व्यवस्था नहीं की गई है, लेकिन इसकी बहुत जल्दी ही सरकार द्वारा व्यवस्था की जाएगी। सरकार द्वारा जल्द ही kisan सम्मान निधि योजना का लाभ किसानों को प्रदान करने के लिए कोई प्रक्रिया शुरू की जाएगी, इसलिए समय रहते योजना में आवेदन करें और प्रधानमंत्री kisan सम्मान निधि योजना का लाभ प्राप्त करें। तो दोस्तों, यह थी केंद्र सरकार द्वारा देश के किसानों के लिए शुरू की गई पीएम किसान योजना या प्रधानमंत्री kisan सम्मान निधि योजना 2019 के बारे में आवश्यक जानकारी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Like करें और शेयर करें। आपसे बहुत जल्दी मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।